दोस्तों, आज बनाने वाली हूँ मैं अरबी के पत्तों का साग, वो भी ऐसा कि उंगलियाँ तो सभी चाटते हैं, पर आप थाली भी चाट चाट के खाओगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह का साग आपने ना पहले कभी खाया होगा, ना देखा होगा। इसको बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 20-25 पत्ते लिए हैं अरबी के। इस साइज़ के मैंने ये पत्ते लिए हैं और ये बिल्कुल छोटे से पत्ते हैं, इसमें बिल्कुल भी नसें नहीं होती है, तो ये बहुत ही जल्दी ये कुक हो जाते हैं। तो इसलिए ख़ास करके मैंने ये लिया है और इसका जो साग है बहुत ही स्वाद बनता है। तो इसको मैंने अच्छे से धो लिए थे और यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने एक कढ़ाई ले ली है, डेढ़ गिलास के करीब मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है। और फ्रेंड्स अब जो अरबी के पत्ते हैं उसको मैं काटूँगी नहीं, इसको मैं साबुत ही ऐसे इसी कढ़ाई में डाल दूँगी। आप चाहो तो इसके दो दो भाग भी बना के इसमें ऐड कर सकते हो, पर ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है तो इसलिए बहुत ही जल्दी ये कुक हो जाते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स स्वाद के अनुसार थोड़ा सा मैं नमक पहले ऐड कर देती हूँ, क्योंकि इससे जो पत्ते हैं बहुत ही जल्दी यहाँ पे गल जाएँगे। तो ढक्कन से कवर करके मैं यहाँ पे तीन मिनट के लिए इसको अच्छे से कुक कर लूँगी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स तीन मिनट हो गए हैं और हम चेक करते हैं गागली के पत्ते बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो फ्रेंड्स इसको कुकर में बिल्कुल भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो सॉफ्ट वाले पत्ते हैं ये बहुत ही जल्दी कुक हो जाते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स करछी से मैं थोड़ा सा इसको मैश कर लेती हूँ। आपको इसको मिक्सी में भी मैश करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये गागली के पत्ते बिल्कुल अच्छे से यहाँ पे हमारे गल गए हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स अब मैं गैस की फ्लेम कर देती हूँ बंद और इसको ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। और तब तक फ्रेंड्स यहाँ पे मैं बेसन का थोड़ा सा घोल बना लेती हूँ। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आठ नौ चम्मच मैंने यहाँ पे बेसन ली है। बेसन से फ्रेंड्स इसका स्वाद सौ गुना ज़्यादा और बढ़ जाता है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं इसका एक घोल बना के तैयार कर लूँगी। एक साथ सारा पानी ना डालें, नहीं तो इसमें लम्स बन जाएँगे। तो फ्रेंड्स हमें ये बिल्कुल जैसे छाछ नहीं होती उस टाइप का ये यहाँ पे बेसन का घोल बना के तैयार करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है और ये देखिए बिल्कुल ये जैसे छाछ होती है उसी तरह का मैंने इसका एक घोल बना के तैयार कर दिया है। इसको मैं साइड रख देती हूँ और अब हम एक तड़का बना के तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे चार चम्मच बड़े मैंने यहाँ पे सरसों के तेल के ऐड किए हैं और यहाँ पे लिया है ये 200 ग्राम paneer. तो फ्रेंड्स paneer के मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ के पीसेस कर लिए हैं और इसको हम हल्का सा यहाँ पे रोस्ट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स फ्राई किया हुआ जो paneer है उसका स्वाद बहुत ही गजब का आता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स paneer को मैंने अच्छे से यहाँ पे फ्राई कर लिया है और paneer हमारा बहुत ही अच्छे से यहाँ पे इसमें एक गोल्डन कलर आ गया है और इसको मैं एक बर्तन में निकाल लेती हूँ। तो फ्रेंड्स इससे क्या होगा, जो एक्स्ट्रा तेल है वो अलग हो जाएगा। और फ्रेंड्स जो ये बचा हुआ तेल है इसी में हम ग्रेवी तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैंने तीन चार टुकड़े लिए हैं तेज पत्ते के और तीन टुकड़े मैंने यहाँ पे दालचीनी के ऐड किए हैं और एक चम्मच लिया है मैंने यहाँ पे साबुत धनिया और एक चौथाई चम्मच लिया है मेथी दाना और एक चम्मच मैं यहाँ पे जीरा ऐड कर रही हूँ और एक चौथाई चम्मच मैं यहाँ पे अजवाइन ऐड कर रही हूँ। दो मैंने यहाँ पे सूखी लाल मिर्च ली है और फ्रेंड्स अब इन मसालों को गैस की फ्लेम लो करके हम इसको अच्छे से भून लेंगे। जब तक ये अच्छे से चटक ना जाए तब तक हम इसको अच्छे से भून लेंगे। तो मसाले हमारे बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं और यहाँ पे लिया है फ्रेंड्स मैंने दो प्याज मीडियम साइज़ की फ़ाइन चॉप की हुई। तो फ्रेंड्स प्याज को हम हल्का पिंक होने तक हम फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स जैसे जैसे इसका कलर चेंज होगा और इसकी जो खुशबू है प्याज की वो आने लग जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो हमारी प्याज है उसका एक हल्का सा पिंक कलर आ गया है। और इस स्टेज पे फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने छः सात मैंने लहसुन ली थी तो मैंने उसको फाइन चॉप करके यहाँ पे ऐड कर दिया है। और फ्रेंड्स लहसुन और प्याज को हम साथ भून लेंगे। लहसुन को मैंने इसलिए लास्ट में ऐड किया है क्योंकि लहसुन बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाती है, तो ये इसका जो टेस्ट है वो ना बिगड़े, तो इसलिए मैंने इसको सबसे लास्ट ऐड किया है। तो यहाँ पे प्याज और लहसुन हमारी अच्छे से भुन गई है और यहाँ पे तीन मैंने हरी मिर्च ली है फाइन चॉप की हुई। तो यहाँ पे मैंने हरी मिर्च को भी हल्का सा यहाँ पे भून लिया है, रफली थोड़ा सा भून लिया है। और यहाँ पे लिए है फ्रेंड्स मैंने तीन टमाटर, तो इसकी मैंने प्योरी बना के यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। और फ्रेंड्स जो टमाटर है इसमें ख़ास करके ज़्यादा डालें क्योंकि टमाटर का बहुत ही गजब का स्वाद आता है। और यदि आप टमाटर नहीं ऐड करेंगे तो आप यहाँ पे आमचूर पाउडर का भी यूज़ कर सकते हो। तो ये देखिए फ्रेंड्स टमाटर हमारे बहुत ही अच्छे से यहाँ पे गल गए हैं। और यहाँ पे फ्रेंड्स थोड़े से कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं, बहुत ही बेसिक से मसाले ऐड करने वाली हूँ। यहाँ पे फ्रेंड्स कैच का मसाला लिया है मैंने, मीट मसाला डेढ़ चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे ये ऐड किया है। और एक चम्मच मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर ऐड किया है। आधा चम्मच मैं यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ। एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ। स्वाद के अनुसार फ्रेंड्स मैं नमक ऐड कर रही हूँ क्योंकि पहले भी हमने अरबी के पत्ते में नमक ऐड किया था, तो नमक अपने स्वाद के अनुसार ही ऐड करें। तो इन मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स मसालों ने तेल अच्छे से छोड़ दिया है, तो इसका मतलब है मसाले हमारे बहुत ही अच्छे से यहाँ पे भुन गए हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पे मैं एक चम्मच डाल रही हूँ घी का। तो फ्रेंड्स इससे क्या होगा, जो हम ये अरबी का साग बनाने वाले हैं तो यकीन मानिए उसमें टेस्ट बहुत ही गज़ब का आने वाला है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स घी में मैंने अच्छे से यहाँ पे मसालों को भून लिया है। और फ्रेंड्स इससे ज़्यादा मसाले को भूनने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे जो अरबी के पत्ते हमने मैश किए थे तो अरबी के पत्तों को हम मसालों के साथ अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स यकीन मानिए इस तरह की सब्ज़ी आपने ना पहले अरबी के पत्तों की खाई होगी ना कभी देखी होगी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिए हैं मसाले के साथ और एक उबाल आने दिया है मैंने यहाँ पे। और फ्रेंड्स इसको मैंने फिर से एक बार करछी से चला दिया है। और अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, जो हमने बेसन का घोल बना के तैयार किया था ना, तो थोड़ा सा फ्रेंड्स हम इस तरह इसको पहले चला के ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स बेसन के स, बेसन के डालने से फ्रेंड्स जो सब्जी का स्वाद है यकीन मानिए सौ गुना ज़्यादा यहाँ पे बेसन को डालने से बढ़ जाता है। तो फ्रेंड्स, आप एक बार बेसन इस तरह डाल के देखिए, आपको ये recipe बहुत ही मज़ेदार लगेगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आधा गिलास पानी इसमें और ऐड कर रही हूँ, क्योंकि जो बेसन है पकने के बाद ये अच्छे से फूल जाता है। तो इसलिए हमें इसका ध्यान रखना है मेज़रमेंट का। यदि आप इस तरह ये अरबी के पत्तों का साग बनाओगे तो आपका अरबी का जो साग है बहुत ही परफेक्ट बनेगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स पानी को मैंने अच्छे से इसमें मिक्स कर दिया है और फ्रेंड्स साग को हम तीन मिनट के लिए इसी तरह पकाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे तीन मिनट हो गए हैं और जो साग है ना हमारा बहुत ही अच्छे से यहाँ पे ये कुक होने लग गया है। बेसन को बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहने देना है। तो इस तरह आप इसको करछी से बार बार चलाते जाए ताकि आपका साग नीचे न लगे। एक मिनट के लिए मैंने इसको और पका लिया था। तो साग हमारा बिल्कुल अच्छे से यहाँ पे पक गया है, खुशबू भी आने लग गई है। और इस साग को फ्रेंड्स जब भी आप बनाएं तो खुले में ही बनाएं, ढक्कन से कवर करके ना पकाएं। यहाँ पे थोड़ी सी मैंने एक चम्मच के करीब कस्तूरी मेथी ऐड कर दी है और कस्तूरी मेथी को मैं साग में अच्छे से मिक्स कर दूंगी। तो यहाँ पे मैंने इसको मिक्स कर दिया है और फ्रेंड्स जो हमने फ्राई किया हुआ paneer था वो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। और फ्रेंड्स यहाँ पे हम एक प्यार का तड़का लास्ट में लगाएंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स तीन चम्मच मैंने पहले घी की ली है और चार पांच मैंने इसमें लहसुन ऐड की है और चुटकी भर हींग और तीन मैंने यहाँ पे सूखी लाल मिर्च को यहाँ पे अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो फ्रेंड्स इससे इस साग का स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो हमारा साग बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। तो आइए फ्रेंड्स इस साग को हम सर्व करते हैं। तो फ्रेंड्स जब भी आपके घर में कोई फेस्टिवल हो तो फ्रेंड्स आप इस साग को बना सकते हो और यकीन मानिए जब भी अरबी का सीज़न आता है इस तरह का साग साग आप ज़रूर बनाएं, आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। आप इसको पराठे के साथ, रोटी के साथ, चावल के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और फ्रेंड्स वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिएगा। Thank you friends.